ये वीडियो बनानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। JOSAA के ऊपर बहुत ज़्यादा डाउट आ रहे थे। JOSAA की फटाफट से शेड्यूल मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से बहुत शॉर्ट में कि कब क्या होने वाला है। 18 तारीख 18 जून यानी कि हमारा jeeadvance का रिजल्ट आ जाएगा। 19 तारीख नाइनटीन्थ ऑफ जून से हमारी चॉइस फिलिंग चालू हो जाएगी JOSAA की। आप रजिस्टर भी कर सकते हैं अगर आपने अब तक रजिस्टर नहीं कराया तो। उसके बाद में चॉइस फिलिंग के बाद होगा मॉक सीट एलोकेशन। दो होते हैं, फर्स्ट और सेकंड, यानी कि आपको दिखाया जाएगा कि आपने जो चॉइस फिलिंग करी है उसके बेसिस पे आपको क्या मिल रहा है। पहली बार दिखाया जाएगा, फिर आप चेंज कर सकते हैं, फिर सेकंड बारी भी आपको दिखाया जाएगा, फिर उसके बाद में चॉइस लॉक हो जाती है। वो मॉक सीट एलोकेशन जो होगा आपका ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून को होगा एक बार, और एक बार ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जून को होगा, राइट। उसके बाद में ट्वेंटी एट्थ ऑफ जून को फाइनल आपकी चॉइस लॉक हो जाएगी। अब ऐसे ही राउंड वन का रिजल्ट आएगा, राउंड टू का रिजल्ट आएगा, राउंड थ्री का आएगा, राउंड फोर का आएगा, राउंड फाइव, राउंड फाइव का आएगा और फिर राउंड सिक्स का रिजल्ट आएगा, ठीक है। और जो आएगा हमारा ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई को, यानी कि पूरे एक महीने का प्रोसीजर है जिसमें आपके छः राउंड कवर हो जाएंगे। अब इन छः राउंड्स के अंदर ही iit पार्ट लेता है, इसके बाद iit बाहर निकल जाता है। अब स्पॉट, जो कि आप सी सैप बोलते हैं उसको, स्पॉट राउंड के अंदर खाली N I Ts, triple I Ts और gfti's ही बैठेंगे, ठीक है। iit नहीं रहेगा, iit हमारे खाली छः राउंड तक रहेगा, इस एक महीने के प्रोसीजर में चलेगा। चॉइस फिलिंग अच्छे से करना, बाकी हम पूरा ट्राई कर रहे हैं कि इसका भी हम सपोर्ट ला पाएँ जल्द ही से जल्द ही, ठीक है। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई से लेकर थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई के बीच में आपका सी सैब, सी एस ए बी का आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो जाएगा। देन आप वो एक तरीके से स्पॉट राउंड बोल सकते हैं, उस स्पॉट राउंड में फिर पार्ट भी ले सकते हैं। ये पूरा का पूरा JOSAA के बारे में था। बाकी मिलते हैं ऐसी बहुत सारे वीडियोस में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक्स यार।